हेलो स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग। मैं अनु आप सभी का स्वागत करती हूँ मनदीप गोदारा यूट्यूब चैनल पे। आज आप सबके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी थी कि HTET जो है हमारा लाइफ टाइम के लिए वैलिड कर दिया गया है। और थोड़े दिन पहले, दो तीन दिन पहले न्यूज़ आ रही थी कि HTET जो है जल्दी हो सकता है या फिर दिसंबर में ही होगा, ऐसा कुछ भी चल रहा है। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं HTET जो लेवल फर्स्ट होता है पीआरटी यानी जिसे जेबीटी बोलते हैं 2024 में आने वाले सिलेबस के बारे में। और सिलेबस हम किसका डिस्कस करेंगे, हम करेंगे इसमें स्पेशली मैथमेटिक्स का। जो हमारा मैथ का पोर्शन रहता है उसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं कि मैथ में क्या-क्या पूछा जाता है, किस तरीके से पूछा जाता है। जैसा कि आप सभी को पता ही है 2023 में हमारा जो सिलेबस है वो चेंज होके आया था। चेंज होके आया था, उसमें क्या नई चीज़ें ऐड की थी, क्या पहले वाला ही हमें पढ़ना है। तो अभी ये तो चांस है नहीं कि 2024 में भी सिलेबस चेंज हो जाए, हर साल थोड़ी ना चेंज करेंगे। लेकिन जो हमें हमारे पास सिलेबस दिया हुआ है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। आप सभी को पता है HTET जो है हमारा डेढ़ सौ नंबर का होता है, है ना। उसमें से तीस नंबर की हमारी सीडीपी आती है, पंद्रह नंबर के हमारे ये पीआरटी लेवल जो वन है जेबीटी वाला है उसकी बात कर रही हूँ मैं, तो उसमें हमारे पंद्रह नंबर हिंदी के होते हैं, पंद्रह नंबर इंग्लिश के आते हैं, दस नंबर का क्वांटिटिव एप्टीट्यूड होता है। क्वांटिटिव एप्टीट्यूड क्या होता है, ये भी मैथ ही होता है, लेकिन ये, ये जो पार्ट है वो सभी के लिए कॉमन रहता है। क्वांटिटिव एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड वाले जो दस नंबर वाला पोर्शन रहता है वो सभी के लिए, चाहे वो लेवल वन हो, चाहे वो लेवल सेकंड हो, चाहे वो लेवल थर्ड हो, तो तीनों के लिए क्या रहता है, कॉमन रहता है। रीजनिंग हमारी दस नंबर की रहती है, हरियाणा जीके हमारी दस नंबर की रहती है, तो ये सब तीस मार्क्स का आता है। और जो इसका स-, मतलब मैथ है, जैसे कि, अ, लेवल सेकंड में क्या होता है, जो सब्जेक्ट होता है वो इम्पोर्टेंट पार्ट रखता है, लेकिन यहाँ पे जेबीटी में क्या होता है, मैथ और ईवीएस इम्पोर्टेंट पार्ट रखते हैं, यानी यही मेन सब्जेक्ट होते हैं। तो इसमें मै-, मैथ आता है वो हमारा कितना आता है, तीस नंबर का आता है, और ईवीएस भी क्या आता है, तीस नंबर का आता है। यानी हम मोटी-मोटी बात करें तो जो जेबीटी में हमारा मैथ आने वाला है वो कितना आने वाला है, चालीस नंबर का आने वाला है, चालीस नंबर का आने वाला है। दस नंबर का क्वांटिटिव एप्टीट्यूड जो कॉमन सेक्शन वाला है, और तीस नंबर का वो जो हमारा मेन सब्जेक्ट का है। तो चलिए आगे देखते हैं इसका क्या प्रोसेस होता है। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। हमें नब्बे नंबर लेने होते हैं पास होने के लिए। हमें क्या नब्बे नंबर लेने होते हैं पास होने के लिए।
जो जर्नल कैटेगरी वाले हैं वो 90 नंबर में पास हो जाएँगे और जो अदर कैटेगरी वाले हैं एस सी बी सी वाले, वो 82 मार्क्स में हो जाएँगे। और जो कोई और स्टेट से अगर एच टेट दे रहा है, चाहे वो एससी में हो, बीसी में हो, चाहे किसी भी कैटेगरी में हो, लेकिन वो काउंट किसमें होगा, जर्नल में होगा, उसे भी कितने नंबर लेने पड़ेंगे, एच टेट को क्वालिफाई करने के लिए 90 नंबर ही लेने पड़ेंगे। आगे देखते हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ये हमने पहले ही देख लिया कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अब चलिए बात करते हैं हम सिलेबस के बारे में। अब हम देखते हैं कि इसमें सिलेबस हमें क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या छोड़ना है, कहाँ-कहाँ से क्वेश्चन आएँगे, कितना मुश्किल लेवल रहेगा, कितना टफ लेवल रहेगा। तो ये हमारे सिलेबस में स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है कि लेवल चाहे हमारा 1 से 5 तक की कक्षा को पढ़ाने का हो, लेकिन जो पेपर का लेवल रहेगा वो कितना रहेगा, 10th level तक का हमारा मैथमेटिक्स पूछ सकता है। ठीक है, ये नहीं है कि 5वीं तक का ही आएगा, 10th level तक का डिफिकल्टी लेवल रहेगा इसमें। तो इसमें क्या रहेगा, देखिए, the question will be design to be test ability of appropriate use of number system. यानी सबसे पहले क्या है, इसमें नंबर सिस्टम आएगा। मोटा मोटी बात यहाँ पे यही दे रखी है, the scope of computation, whole number आएँगे जिसमें डेसिमल आएगा, फ्रैक्शन आएगा, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स आएगा। ये सब पार्ट, इतना पार्ट हमारा किसका हो गया, ये ये मतलब क्या है, नंबर सिस्टम में आएगा। नंबर सिस्टम, संख्या पद्धति जिसमें बोलते हैं, जिसमें हमारी दशमलव हो गया, जो रैशनल नंबर हो गए, ये सब किसमें आएँगे, फ्रैक्शन हो गया, ये सब किसमें आ रहा है, हमारा होल नंबर हो गया, ये नंबर सिस्टम में आ रहा है। फिर परसेंटेज यानी प्रतिशतता, रेशियो एंड प्रपोर्शन, अनुपात समानुपात वाले क्वेश्चन, स्क्वायर रूट जो स्क्वायर रूट वाला है, एवरेज, औसत, इंटरेस्ट, एस I C I दोनों आते हैं, ज्यादा डिफिकल्ट लेवल नहीं आता, नॉर्मल इजी क्वेश्चन आते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस, लाभ हानि वाले क्वेश्चन आएँगे, डिस्काउंट बटा आएगा, पार्टनरशिप बिजनेस आएगा, मिक्सचर एलिगेशन मिश्रण वाले क्वेश्चन आएँगे, टाइम एंड डिस्टेंस ट्रेन वाले क्वेश्चन जो होते हैं, टाइम समय और दूरी वाले क्वेश्चन हैं वो आएँगे, टाइम एंड वर्क समय और काम आएगा, बेसिक अलजेब्रा आइडेंटिटी यानी सिंपल सिंपल लेवल का, जैसे ए प्लस बी का whole square, x plus y का होल स्क्वायर, इस टाइप के सिंपल सिंपल फॉर्मूला पे बेस बेसिक अलजेब्रा, सर्ड्स वाला ग्राफ हमारा आएगा, लीनियर सिंपल लेवल का आएगा, ट्रायंगल टू डी थ्री डी वाला आएगा, यानी इसमें हमारा जो है टू डी थ्री डी थोड़ा सा एडवांस जिसे हम पोर्शन बोलते हैं वो भी रहेगा।
सर्कल एंड इट्स चोर्ड, इसमें कोई एरिया दिया होगा या फिर कुछ भी दिया होगा उनका हमें मेंशन करना होगा। Tangent, angle subtended by chord, regular polygon, कोई भी एक एंगल पूछ लेंगे पॉलीगन का, सर्कल का कोई एंगल पूछ लेंगे या फिर कोई भी उसका एरिया दिया है उसकी रेडियस पूछ लेंगे, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। Right prism, right circular and cone वाले, राइट राइट सर्कुलर सिलेंडर वाले, स्फीयर वाले, हेमिस्फीयर वाले, रेक्टेंगुलर पैरेलल पाइड वाले, regular right pyramid with triangular of square basis पे, ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री भी आएगा, यानी टू मेंसुरेशन का पार्ट आ रहा है हमारा और उसके बाद हमारा ट्रिग्नोमेट्री भी आ रहा है, अलजेब्रा भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा, मेंसुरेशन भी आ रहा है और ट्रिग्नोमेट्री भी आ रहा है। ज़्यादा हाई लेवल का नहीं होगा, बिल्कुल नॉर्मल से लेवल का होगा। डिग्री एंड रेडियन, ये सब ट्रिग्नोमेट्री का ही पार्ट है। Standard identity, complementary angle, height and distance, ये सब क्या है आपके ट्रिग्नोमेट्री का ही पार्ट है। और लास्ट में हमारा क्या आएगा, बार डायग्राम और पाई चार्ट से जो हम क्वेश्चन करते थे वो भी आएगा। ये सबके लिए कॉमन है, ये मैथ का सिलेबस जो है सबके लिए कॉमन है, जो हम पहले से पढ़ते आ रहे थे वही सिलेबस हमें करना है। और इसकी जल्दी ही हम Mandeep Godara sir YouTube channel पे क्लासेस भी शुरू कर देंगे, कॉमन पार्ट के लिए भी और जेबीटी के लिए स्पेसिफिक भी। अब बात करते हैं हम जेबीटी में क्या-क्या आएगा। जेबीटी में क्या चेंज हुआ है। जेबीटी में ये वाला तो रहेगा पहले वाला ही, ये जो पार्ट है हमारा वो क्या रहेगा, पहले वाला ही रहेगा, यानी जो ऊपर वाला पार्ट है हमारा वो क्या रह रहा है, पहले वाला ही रह रहा है। एक मिनट, जो पहले वाला, जो मैथमेटिक्स का सिलेबस ये वाला जो पार्ट था हमारा वो क्या रह रहा है, पहले वाला रह रहा है। यहाँ तक का जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो हम पहले ही पढ़ते आ रहे थे, यानी जियोमेट्री हम पहले ही पढ़ते आ रहे थे, जियोमेट्री के सारे क्वेश्चन हम पहले करते थे, वही सेम आ रहे हैं। शेप, शेप में two D, three D, cone, square, sphere, hemisphere, ये सब आ जाएंगे। इनकी अंडरस्टैंडिंग सॉलिड एंड स्टार, इसमें क्यूब और घन, घनाभ, ये सब सॉलिड और इसमें आ जाएंगे। नंबर सिस्टम, नंबर का मतलब नंबर सिस्टम पूरा आएगा इसमें, जो हमारे होल नंबर, जो हमारे नेचुरल नंबर हो गया, डेसिमल हो गया, ये सब इसमें फ्रैक्शन हो गया, ये सब किसका पार्ट है, नंबर में आएगा। एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन आएगा, मल्टीप्लिकेशन आएगा, मल्टीप्लिकेशन में स्क्वायर रूट, क्यूब रूट, इन सब के आएंगे, डिवीजन आएगा, मेजरमेंट, मेजरमेंट में ट्रिग्नोमेट्री का पार्ट भी डाल सकता है, हाइट एंड डिस्टेंस वाला आएगा, ठीक है। और इसमें समय और वो ट्रेन वाला भी आ सकता है, दूरी मापने वाला, ठीक है। इस मेजरमेंट में जितना भी सब कुछ हम मेजरमेंट करते हैं वो मेजरमेंट का पार्ट रहेगा।
आगे है वेट, वेट में हमारा क्या आ जाएगा, लॉस एंड प्रॉफिट वाले क्वेश्चन आ जाएंगे, मिक्सचर एलिगेशन वाले आ जाएंगे, टाइम, टाइम में टाइम एंड वर्क आ जाएगा, टाइम एंड डिस्टेंस आ जाएगा, वॉल्यूम, वॉल्यूम में टू डी थ्री डी जो भी हमारा होता है, डाटा हैंडलिंग जो हम बोलते हैं पाई चार्ट या बार ग्राफ वो आ जाएगा, पैटर्न एंड मनी इसमें हमारा जो है क्या आ जाएगा, परसेंटेज आ जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस आ जाएगा, डिस्काउंट आ जाएगा, ये सब किस में आ जाएगा, मनी में आ जाएगा। अब नीचे है पेडागोजिकल इशू, यानी जो हमारे मैथमेटिक्स को समझने के लिए पेडागोजी की जरूरत होती है कि बच्चे को किस तरीके से हम मैथ को पढ़ाएं, वो सब आएगा। नेचर ऑफ मैथमेटिक्स की मैथमेटिक्स का नेचर कैसा होता है, इसकी लॉजिकल थिंकिंग होती है, understanding children thinking and reasoning pattern and strategy of making meaning and learning, कि उसको किस तरीके से लॉजिकली हम सिखा सकते हैं कि दो प्लस दो चार ही होते हैं, ठीक है, ये सब इसको लॉजिकली बता सकें दो प्लस दो क्या होता है, उसको किस तरीके से हमें समझाना है, ये सब इसमें, और उसको उसका मीनिंग भी बता सकें और मतलब उसको याद भी करवा सकें। आगे है place of, place of mathematics in curriculum, मतलब कितना जरूरी है हमारे करिकुलम में होना। अगला लैंग्वेज ऑफ मैथमेटिक्स, कैसी लैंग्वेज हम यूज करते हैं, कम्युनिटी जो हमारे डेली बेसिस मतलब रेगुलर लाइफ में, सोशली में, कम्युनिटी में मैथमेटिक्स कैसे यूज किया जाता है, evaluation through the formula and information method की फॉर्मूला से उनको किस तरीके से वो सोल्व कर सकते हैं क्वेश्चन, और कौन सा इंफॉर्मेशन मेथड लगा सकते हैं। प्रॉब्लम ऑफ टीचिंग की पढ़ाने में क्या-क्या दिक्कत आती है, एरर एनालिसिस, गलतियां बहुत होती है बच्चों से, वो उसको कैसे एनालाइज कर सकें, ठीक है, कि कैसे गलतियों को कम से कम करें, ठीक है। And related aspects of learning कि क्या-क्या हम इसमें टूल्स को यूज कर सकते हैं, क्या-क्या एड्स यूज कर सकते हैं, तो उनसे हम कैसे टीच करें। Diagnosed and the remedial teaching की रामबाण मैथ उन्हें कैसे समझाएं, ऐसा क्या रामबाण दें कि उनको लाइफ टाइम तक मैथ याद रहे। तो ये हो गया हमारा 40 मार्क्स का मैथ। 40 मार्क्स का मैथ का सिलेबस मैंने आपसे डिस्कस कर लिया है। अगर किसी को डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। आपकी कल से जो है जेबीटी वाले मैथ की क्लासेस रेगुलर शुरू हो जाएंगी शाम को 7 बजे। कल से हम इसी पे प्रीवियस ईयर पेपर सोल्व करेंगे जो हमारे जेबीटी में अब तक पूछे गए हैं। HTET के पीआरटी लेवल 1 में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं हम उन सबको कवर करेंगे। Thank you so much, have a nice day. आज के लिए इतना ही। सिलेबस आपको समझ आया होगा, ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं है, बस सिर्फ ये इतना पेडागोजी वाला एक्स्ट्रा है। ये जिस जो जो बच्चा सीटेट की तैयारी करता है उसमें उसने पेडागोजी भी पढ़ी होगी। होप सो आपको सिलेबस की डिटेल समझ में आई होगी। फिर भी कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में बता दीजिए। क्लासेस से रिलेटेड अगर आप कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और रीजनिंग का भी सिलेबस हम कल डिस्कस करेंगे।
तो मिलते हैं कल शाम को सात बजे मैथ की जो सीरीज़ हमारी स्टार्ट होने वाली है जेबीटी के लिए। Bye bye, take care, have a nice day.